आज मैं आपके साथ कस्टर्ड मैंगो आइसक्रीम की रिसीप शेयर कर रही हूँ इसका टेक्स्टर देख रहे है ना आप एक तम मार्केट जैसा है बनाना भी बहुत ही आसान है और इसमें थोड़ा सा मैंने ट्विस्ट दिया है नॉर्मल मैंगो आइसक्रीम से थोड़ा डिफरिंट है लेकिन फ्लेवर में बहुत ही जबरदस्त है और माउथ मेल्टिंग आइसक्रीम है ये आए देखते हैं इसे कैसे बनाना है सबसे पहले हम एक पतीले में एक पाव दूद ले लेते हैं जितना कॉफी मग में आता है फुल कप आप ले सकते हैं उतना मेजरमेंट से और इसे हम बॉइल होने के लिए रख देते हैं जब तक ये बॉइल हो रहा है तब तक हम आधे कप दूद में तीन चमच कस्टर्ड पावडर डाल देते हैं और इसे मिक्स कर लेते हैं अच्छी तरह से और ये जो दूद है ये रूम टेंपरेचर पर होना चाहिए फ्रिज से डारेक्ट निकालके आप इसमें कस्टर्ड पावडर डाल देते हैं दूद का और इसे जल्दी जल्दी हमें चलाना पड़ेगा क्योंकि आप अगर थोड़ा भी देर करेंगे तो इसमें लम्स पढ़ने लगते हैं तो अब हम गैस की फ्लेम ふह बंद कर देते हैं क्यूंकि आप देख सकते हैं कि ये दूद जो थिक हो चुका है तो ये मैंने गैस की फ्लेम बंद कर दी है और यया आप देख सकते हैं इस तरह की consistency होनी चाहिए आपकी बहुत जादा थिक नहीं है, बहुत जादा रनी भी नहीं है, अब मैं इसमें आधा कटोरी शकर डाल रहे हूँ, और फिर से अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं, और इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं, शकर अपने आप इसमें मेल्ट हो जाएगी, क्योंकि बहुत करम है, तो जब तक यह ठंडा हो रहा है, तब तक हम इसे ऐसे ही छोड़ देते हैं, और यह आप देख सकते हैं, कि आदे घंटे बाद यह अच्छी तरह से ठंडा हो चुका है, अब मैं इसमें फ्लेवरिंग के लिए वैनिला ऐसेंस डाल रहे हूँ, एक चमच वैन बहुत अच्छा आजाता है, अब मैं इसमें 100 ग्राम कंडेंस्ट मिल्क डाल रही हूँ, यह मैंने मार्केट से लिया है, पर कंडेंस्ट मिल्क आप घर पे भी बना सकते हैं, और इसे टेक्चर बहुत ही अच्छा आता है, इसलिए आप कोशिश करें इसे डालने की, आप न मिल्क पाउडर से भी बहुत अच्छा टेक्चर आ जाता है, इसक्रीम का, अब मैं इसमें 1 किलो मैंगो का पल्प डाल रही हूँ, इसे मैंने मिक्सर में अल्रडी ग्राइंट कर लिया था, इसलिए अच्छा स्मूथ है, और इसे आप अच्छी तरह से मिक्स कर लें, इन त आप ये सारे इंग्रीडेंट्स अच्छी तरह से मिक्स हो चुके हैं, और अब हम एक बाउल लेंगे और उसमें इसे निकाल कर फ्रेज में रख देंगे, कम से कम दो घंटे के लिए हमें इसे जमाने के लिए रखना है, दो या तीन घंटा उससे ज्यादा आप मत इसे रख बहुत जादा फ्रीज नहीं हुई है, पर हमें इतना ही चाहिए इसे जादा नहीं, अब मैं इसमें फ्रेश क्रीम डाल रही हूँ, इसकी जगह आप विब्ड क्रीम या फिर हैवी क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं, चलिए अब हम इसे बाउल में निकाल लेते हैं, अगर एक मिनिट तक विख करने के बाद, अब मैं इसमें आइसिंग शुगर एट कर रही हूँ, एक कर टोरी, आप इसकी जगह पर पाउडर शुगर भी नॉर्मल यूज़ कर सकते हैं, अब इसे भी हम थोड़ी तेर विख करेंगे, पर अब ये डालने के बाद हम 40-50 से किंड त अब हम इसे एक बड़े पतीले में निकाल लेते हैं, आप देख सकते हैं, इसकी कंसिस्टेंसी कितनी स्मूथ है, हमें इसी तरह का टेक्चर चाहिए हैं हमारी फ्रेश क्रीम में, और इसके साथ अब मैं इसमें डाल रही हूँ, कस्टर्ड और मैंगो का पल्प जो हमने जम अब हमें इसे एक बार और फेटना है, इसलिए हमने पहले इसे कम फेटा था, जिससे कि इसका बटर ना निकल जाए, और अब हम इसे अच्छी तरह से विस्क कर देंगे, आप चाहें तो इस पूरे मिश्टरन को मिक्सर में भी ग्राइंड कर सकते हैं, उससे भी ये बहुत अच्छा फ्लफी टेक्च्चर आ जाता है, पर मुझे हैंड ग्राइंडर जादा एजी पड़ता है, तो इसलिए मैं इससे कर रही हूँ, यह आप देख सकते हैं कि अल्रेडी हमारा मिक्स्चर जो है थोड़ा थोड़ा फ्लफी होने लगा है, लग बुक पांच मनिट तक करने के बाद अब मैं इसमें आम के कुछ फ्रेश पीसिस डाल रही हूँ, मैंने एक आम पूरा लिया है, पीसिस डालने के लिए, आप अपनी चोईस के हसाब से ले सकते हैं, लेकिन इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, जब यह छोटी छोटी आम की पीसिस आपके तो यह आप देख सकते हैं कि आइसक्रीम की कंसिस्टेंसी कितनी अच्छी है और कितनी स्मूथ हमारी आइसक्रीम का बैटर बन चुका है, और यह एकदम माउथ मेल्टिंग आइसक्रीम बनेगी, चलिए अब हम इसे जमाने के लिए एक एर टैट कंटेनर में निकाल लेते ह इसका फ्लेवर और इन्हेंस करने के लिए आप इसमें कुछ ड्राइफ रूट्स भी डाल सकते हैं और मैं इसमें और मैंगो की पीसिस राड्रियों को साई लव मैंगो और अब मैं इसे एक अल्यूमिनियम फॉयल से पहले कवर कर देती हूं इस कंटेनर को और उसके बाद इसमें ढखन लगा दोंगी तो इस तरह से आपकी जो आइस्क्रीम है उसमें आइस क्रिस्टल्स नहीं बनते हैं अब मैं इसे ओवरनाइट रख देती हूं जमने के लिए तो यह रात बर आइसक्रीम फ्रीजर में रखने के बाद यह देखिए आइसक्रीम का टेक्श्चर कि इस तरह से निकाल सकते हैं जैसे मैं निकाल रही हूं क्योंकि मेरे पास बिसकूपर नहीं है यह आप देख सकते हैं आईसक्रीम का टेक्श्चर कितना बढ़ुल आया MERKET जैसा है एकदम जालीदार और इसको स्कूप निकालना भी बहुत आसान है आप स्पून की मदद से इस तरह से स्कूप निकाल सकते हैं अगर आपके पास स्कूपर नहीं है तो तो फ्रैंड्स आपको यह रेसीपी अच्छे लगी होगी मैंगो कस्टरड आइस्ट्रीम बनाना बहुत ही आसान है और इसे आप जरूर ट्राइ करके देखें और मुझे कमेंट सेक्षिन में बताएं कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी है वीडियो थोड़ी बहुत भी यूसफुल लगी हो तो इसे लाइक जरूर कर दीजेगा अपने फ्रेंड के साथ भी जरूर शेयर कीजे और चैनल को सब्स्र ही रसोई में वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया